दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज को देखेंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। चलिए सबसे पहले बात करते हैं बिहार में आज भी मौसम रहेगा सुहाना, 19 जिलों में अलर्ट जारी, बारिश के साथ वज्रपात की संभावना। जी हाँ, बिहार में इन दिनों लगातार हो रही बारिश से लोगों को गर्मी से राहत मिल रही है, वहीं किसानों को भी इसका फायदा मिल रहा है, लेकिन दूसरी ओर कुछ जिलों में इसका भयावह असर भी देखने को मिल रहा है। इस बार करीब सितंबर के महीने में बिजली गिरने से सौ से अधिक लोगों की मौत हो गई है। इधर मौसम विभाग के द्वारा लगातार लोगों को अलर्ट रहने के लिए गाइडलाइन का पालन करने को कहा जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मौसम विभाग ने 19 जिलों में बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया है। इन जिलों में आज अच्छी बारिश होने की संभावना है, वहीं बाकी जिलों में भी मौसम सुहाना रहने की उम्मीद है। मौसम विभाग के अनुसार आज बिहार के 19 जिलों में अच्छी बारिश होगी। इन जिलों में मेघ गर्जन के साथ ही वज्रपात की प्रबल संभावना है। इसमें पटना, पूर्वी चंपारण, सिवान, बक्सर, भोजपुर, सारण, मुजफ्फरपुर, वैशाली, जहानाबाद, गया, नालंदा, दरभंगा, जमुई, सहरसा, बांका, सुपौल, मधेपुरा, नवादा और अररिया शामिल है। बड़ी खबर में देखिए, आरजेडी अध्यक्ष जगदानंद सिंह का बड़ा बयान, तेजस्वी यादव 2023 में सीएम बनेंगे, देश नीतीश का इंतजार कर रहा है। जी हां, राष्ट्रीय जनता दल के बिहार अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने दावा किया है कि 2022 खत्म होने के बाद 2023 में तेजस्वी यादव बिहार के मुख्यमंत्री बन सकते हैं। जगदानंद सिंह ने कहा कि नीतीश कुमार की घोषणा के अनुसार हमें लगता है कि 2022 बीतने के बाद 2023 में नीतीश देश की लड़ाई लड़ेंगे और बिहार के भविष्य की लड़ाई तेजस्वी यादव के हाथ में सौंप देंगे। जगदानंद सिंह हाल ही में आरजेडी के दोबारा प्रदेश अध्यक्ष चुने गए हैं, जो दोबारा बनना नहीं चाहते थे, लेकिन पार्टी चीफ लालू यादव ने उनको मनाया तो राजी हुए। दिल्ली में समाचार चैनल न्यूज 18 से जगदानंद सिंह ने कहा कि देश नीतीश का इंतजार कर रहा है और बिहार तेजस्वी का इंतजार कर रहा है। बड़ी खबर में देखें, नीतीश के राह में दो और पीएम कैंडिडेट, सपा ने अखिलेश तो बसपा ने मायावती का नाम उछाला। जी हां, लोकसभा चुनाव को अभी दो साल बाकी है, पर यूपी बिहार में चुनाव सरगर्मी तेज पर है। सभी दल चुनावी तैयारियां शुरू कर चुके हैं। वहीं विपक्ष के तौर पर पीएम पद के लिए मजबूत दावेदार दिख रहे बिहार के सीएम नीतीश कुमार का खेल बिगड़ता दिख रहा है। दरअसल यूपी से प्रधानमंत्री पद के दो और दावेदार के नाम सामने आ रहे हैं। समाजवादी पार्टी ने अखिलेश यादव का नाम उछाला है तो वहीं बहुजन समाज पार्टी ने मायावती को अच्छा दावेदार बता रही है। आपको बता दें कि सपा का राष्ट्रीय सम्मेलन में वरिष्ठ नेता रविदास मेहरोत्रा ने कहा कि देश में गैर भाजपा सरकार बने और सपा सबसे बड़ी पार्टी बने और अखिलेश प्रधानमंत्री पद पर आए तो अखिलेश ने उनकी बातों के संदर्भ में कहा कि उन्होंने इतना बड़ा सपना दिखाया है, हम ऐसा नहीं सोचते हैं कि उस पद पर पहुंचे, पर हम यह सपना जरूर देखते हैं कि किसी तरह भाजपा सरकार सत्ता से बाहर हो जाए। वहीं बसपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता धर्मवीर चौधरी ने बयान जारी कर कहा कि यदि मायावती को प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित किया जाए तो बसपा तीसरे मोर्चे में शामिल होने के लिए तैयार है।
बड़ी खबर में देखें, जदयू नेता उपेंद्र कुशवाहा पर लटकी गिरफ्तारी की तलवार, एमपी एमएलए कोर्ट ने गैर जमानती वारंट जारी किया, सरकारी काम में बाधा डालने का है मामला। जी हाँ, जदयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष और पूर्व केंद्रीय मंत्री उपेंद्र कुशवाहा की मुश्किलें बढ़ गई है। इन पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। पटना के एमपी एमएलए सह एसजीएम वन के कोर्ट ने जदयू नेता के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी कर दिया है। यह वारंट आईपीसी की धारा तीन सौ तिरपन यानी सरकारी काम में बाधा डालने के मामले में जारी किया गया है। आपको बता दें कि यह पूरा मामला राजधानी के कोतवाली थाना में दर्ज एफआईआर नंबर इक्यानवे उन्नीस से जुड़ा है। तब उपेंद्र कुशवाहा राष्ट्रीय लोक समता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे। दो फरवरी 2019 को उन्होंने अपनी पार्टी की तरफ से एक प्रदर्शन मार्च निकाला था। पटना के डाक बंगला चौराहा को जाम कर दिया था। इसको लेकर उपेंद्र कुशवाहा पर तोड़फोड़, रोड जाम और सरकारी काम में बाधा डालने का गंभीर आरोप लगा था। बड़ी खबर में देखिए, सत्रह वर्षों बाद एक बार फिर से नीतीश करेंगे विश्व प्रसिद्ध सोनपुर मेले का उद्घाटन, तैयारियों में जुटा प्रशासन। जी हाँ, कोरोना के साये से निकलने पर अब दो वर्षों की रोक के बाद इस बार विश्व प्रसिद्ध सोनपुर मेला के भव्य आयोजन की तैयारी शुरू हो गई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हरिहर क्षेत्र सोनपुर मेला का उद्घाटन छह नवंबर को करेंगे। यह जानकारी सोनपुर के एसडीएम सुनील कुमार ने दी है। उन्होंने बताया कि हरिहर क्षेत्र मेला के उद्घाटन के लिए मुख्यमंत्री ने यहाँ के आने की स्वीकृति दे दी है। अब प्रशासन उनके आगमन की तैयारी में जुट गया है। आपको बताते चले कि लगभग सत्रह वर्षों बाद यह पहला अवसर है जब सीएम नीतीश कुमार मेला का उद्घाटन समारोह में भाग लेंगे। वर्ष दो हज़ार पाँच में मुख्यमंत्री बनने के बाद वह पहली बार हरिहर क्षेत्र मेला के उद्घाटन समारोह में शामिल हुए थे। इतने लंबे अंतराल के बाद भी उनके यहाँ आगमन से न केवल मेला के गौरव में वृद्धि होगी बल्कि इसके आकर्षण में भी बढ़ोतरी होगी। बड़ी खबर देखिए आपके लिए है, अब एक के बाद सीधे 6 अक्टूबर को खुलेंगे बैंक। बिहार में अगले महीने 12 छुट्टियां, पहले ही निपटा ले अपना काम। जी हाँ, अगले माह यानी अक्टूबर में बैंक कामकाज को लेकर ग्राहकों को थोड़ी सावधानी बरतनी होगी। बैंकों में त्योहारी छुट्टियां अधिक है। बिहार के संदर्भ में यह और विशेष हो जाता है क्योंकि यह दशहरा की लंबी छुट्टी है और छठ की भी छुट्टी है। त्योहारी और साप्ताहिक मिलाकर कुल बारह दिन बैंक बंद रहेंगे। खास बात यह है कि माह के पहले सप्ताह में लगातार चार दिन बैंक बंद रहेंगे। बड़ी खबर में देखिए, अब एक साल में मिलेंगे सिर्फ पंद्रह एलपीजी सिलेंडर, साल में बारह से ज्यादा सिलेंडर पर नहीं मिलेगी सब्सिडी। जी हाँ, घरेलू एलपीजी सिलेंडर यानी रसोई गैस की संख्या अब ग्राहकों के लिए फिक्स कर दी गई है। नए नियम के मुताबिक ग्राहकों को अब एक साल में सिर्फ पंद्रह सिलेंडर ही दिए जाएंगे। इसके साथ ही हर महीने के लिए भी सिलेंडर को कोटा फिक्स कर दिया गया है। आप महीने में सिर्फ दो सिलेंडर ही ले पाएंगे। अभी तक सिलेंडर पाने के लिए महीने या साल का यह कोटा कोई फिक्स नहीं था। नए नियम के मुताबिक अब साल में बारह सिलेंडर पर ही सब्सिडी मिलेगी। इसके बाद अगर आप सिलेंडर लेते हैं तो उस पर सरकार सब्सिडी नहीं देगी और आपको बिना सब्सिडी वाली कीमत में ही सिलेंडर खरीदना होगा।
अभी तक घरेलू गैर सब्सिडी कनेक्शन धारक अपनी मनचाही संख्या में सिलेंडर पा सकते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। रिपोर्ट के मुताबिक नियम लागू किए जा चुके हैं। ये नए नियम इसलिए लागू किए गए हैं क्योंकि काफी समय से शिकायत मिल रही थी कि घरेलू गैर सब्सिडी के रिफिल कॉमर्शियल सिलेंडर से सस्ते होने की वजह से वहां इसका इस्तेमाल ज्यादा होने लगा था, जिसकी वजह से सिलेंडर को कोटा फिक्स कर दिया गया है। वहीं आपको बता दें कि 1 अक्टूबर से एलपीजी सिलेंडर की कीमत बढ़ सकती है। 1 अक्टूबर को होने वाली कीमतों की समीक्षा में नेचुरल गैस के दाम बढ़ाए जा सकते हैं। बड़ी खबर में देखिए, राज्य में 19,000 पुलिस बल की तैनाती, अर्धसैनिक बल भी संभालेंगे सुरक्षा व्यवस्था। यह राज्य में दुर्गा पूजा और दशहरा पर शांति व विधि व्यवस्था बनाए रखने के लिए जिलों में अतिरिक्त पुलिस बलों की तैनाती की गई है। राज्य में करीब 19,000 बलों की प्रतिनियुक्ति की गई है। यह जवान 1 से 8 अक्टूबर तक जिलों में तैनात रहेंगे। पटना में सबसे अधिक पुलिस बल की तैनाती होगी। अर्धसैनिक बलों को भी सुरक्षा में लगाया जाएगा। हाल ही में बुनियादी परीक्षण पूरा करने वाले जिला पुलिस के करीब 9000 जवान भी ड्यूटी पर लगाए। इसके साथ ही दुर्गा पूजा पर विधि व्यवस्था बनाए रखने के लिए होम गार्ड और लाठी बल की भी ड्यूटी लगाई गई है। करीब 4000 होम गार्ड के जवान इसके लिए उपलब्ध कराए गए हैं। पूजा पंडालों के आसपास व भीड़ भाड़ वाले जगहों पर लाठी पार्टी को भी लगाया गया है। बड़ी खबर में देखिए, पटना जंक्शन पर यात्रियों को जाम से मिलेगी राहत, अंडरग्राउंड सबवे के लिए 10 अक्टूबर से खुदाई शुरू। जी हां, पटना जंक्शन आने जाने वाले यात्रियों को जाम से राहत देने के लिए सबवे का अंडरग्राउंड 340 मीटर का काम 10 अक्टूबर से शुरू होने की संभावना है। बरसात को लेकर जमीन के नीचे मिट्टी खोदने का काम बाधित रहा। जानकारी के अनुसार बरसात में पटना में पानी का लेवल अधिक होने से जमीन खोदने पर नीचे पानी की मिलने की आशंका की वजह से काम नहीं हुआ था। सबवे निर्माण के लिए सतह से लगभग 5 मीटर नीचे जमीन खोदने का काम होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पटना स्मार्ट सिटी की योजना के अंतर्गत 440 मीटर सबवे का निर्माण किया जा रहा है। यह राजधानी का पहला भूमिगत सबवे होगा, जिसमें एक्सेलेटर के साथ ही ट्रेवलेटर दोनों की सुविधा होगी। इसकी सहायता से यात्री एक जगह खड़े होकर सबवे का सफर पूरा कर सकेंगे। बिहार राज्य पुल निर्माण निगम की देखरेख में काम होना है। इसके निर्माण पर लगभग उनहत्तर करोड़ रुपए खर्च होंगे। बड़ी खबर में देखिए, पटना में स्कूली छात्राओं से महिला आईएएस की भारी बदसलूकी की खबर नीतीश को 2 दिन बाद मिली, कहा कार्रवाई करेंगे। जहां 2 दिन पहले बिहार की राजधानी पटना में स्कूली छात्राओं से नीतीश सरकार के एक सीनियर आईएएस अधिकारी ने भारी बदसलूकी की थी। छात्राओं ने आईएएस अधिकारी से सैनिटरी नैपकिन उपलब्ध कराने की मांग की थी तो जवाब मिला कि अब तुम लोग कंडोम भी मांगोगे। आईएएस अधिकारी ने छात्राओं को पाकिस्तानी जाने तक कह दिया था। मामला मंगलवार का है और बुधवार को तमाम मीडिया में यह खबर थी, लेकिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को इसकी खबर गुरुवार को सुबह लगी है। देश भर में बाध पीटने के बाद कल नीतीश कुमार ने कहा कि वे मामले को दिखवा रहे हैं और कार्रवाई करेंगे। पटना में जब कल नीतीश कुमार से हरजोत कौर को लेकर सवाल पूछा गया तब नीतीश कुमार ने कहा कि मुझे आज ही इसके बारे में पता चला है। पता चला है कि उन्होंने कुछ बोल दिया है जिसके कारण लड़कियों को बुरा लगा है। हमने इसके जांच के लिए कह दिया है, मीटिंग करके इस मामले को देखा जाएगा। हम लोग तो महिलाओं के लिए हर काम कर रहे हैं, तत्काल एक एक चीज को देख रहे हैं, अगर जरा भी कुछ होगा तो एक्शन लिया जाएगा।
तो वहीं दूसरी तरफ देखिए, हरजोत कौर विवाद पर बोले तेजस्वी, आईएएस को भी पता नहीं सैनिटरी नैपकिन के तीन सौ रुपये देती है बिहार सरकार। जी हाँ, सैनिटरी नैपकिन को लेकर पूछे गए सवाल पर आईएएस अधिकारी के कंडोम वाले जवाब से उठे विवाद पर बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने ट्वीट किया है। तेजस्वी यादव ने ट्वीट में लिखा कि कन्या उत्थान योजना के अंतर्गत बिहार सरकार पहले से तीन सौ रुपये प्रति वर्ष सैनिटरी नैपकिन के नाम पर दे रही है। वक्त कार्यक्रम में उस बहादुर बच्चे ने बीस तीस रुपये प्रति माह की मांग रखी थी, जबकि सरकार पच्चीस रुपये प्रति माह दे रही है। शायद जागरूकता के अभाव में बच्ची और अधिकारी को इसकी जानकारी नहीं रही होगी। हालांकि तेजस्वी यादव ने अपने ट्वीट में कहीं भी आईएएस अधिकारी द्वारा उस बच्ची को अमर्यादित जवाब दिए जाने पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है। बड़ी खबर में देखिए, तेईस सितंबर को शशि थरूर और दिग्विजय सिंह करेंगे नामांकन, रेस से बाहर हुए गहलोत। जी हां, कांग्रेस सांसद शशि थरूर और कांग्रेस के दिग्गज नेता दिग्विजय सिंह तीस सितंबर को कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए नामांकन करेंगे, जबकि राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत ने कांग्रेस अध्यक्ष पद के रेस से खुद को अलग कर लिया है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और सांसद शशि थरूर ने सबसे पहले नामांकन पत्र लिखा था। इस दौरान उन्होंने अपनी जीत का भी दावा किया था। भारत जोड़ो यात्रा के दौरान शशि थरूर ने कहा था कि नामांकन करने के बाद ही पता चल जाएगा कि उन्हें देश भर में कैसा समर्थन मिल रहा है। इसके अलावा मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री व कांग्रेस के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह भी सितंबर को नामांकन करेंगे। दिग्विजय सिंह का नाम सामने आने के बाद राजस्थान कांग्रेस में हड़कंप मच गया है। मिली जानकारी के अनुसार अशोक गहलोत को सबक सिखाने के लिए दिग्विजय सिंह को मैदान में उतारा गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बड़ा फैसला, पीएम गरीब कल्याण योजना का अब तीन महीने और मिलेगा लाभ, 80 करोड़ लोगों को मिलेगा फायदा। जी हां, केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने बुधवार को बताया कि केंद्रीय कैबिनेट ने अगले तीन महीने के लिए पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना का विस्तार करने का फैसला किया है। इस पर करीब चवालीस हजार सात सौ करोड़ रुपए की लागत आएगी। योजना के तहत अस्सी करोड़ गरीबों को पाँच किलो गेहूँ और चावल हर महीने दिया जाता है। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि शुक्रवार को समाप्त हो रहे 80 करोड़ गरीबों को हर महीने पाँच किलो गेहूं और चावल मुफ्त देने की योजना अब इकतीस दिसंबर 2022 तक चलेगी। माना जा रहा है कि महंगाई से गरीबों को कुछ राहत देने के अलावा गुजरात विधानसभा चुनाव को देखते हुए यह निर्णय लिया गया है। बड़ी खबर देखिए, त्योहार पर केंद्र कर्मचारियों और पेंशन धारकों को मिली सौगात, चार फीसदी बड़ा महंगाई भत्ता। जी हां, मोदी सरकार ने एक करोड़ से ज्यादा केंद्र कर्मचारियों और पेंशनर्स को त्योहारों पर सौगात दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में महंगाई भत्ता बढ़ाने का फैसला किया गया है। डीए में चार फीसदी की बढ़ोतरी कर दी गई है और इसे चौंतीस फीसदी से बढ़ाकर अड़तीस फीसदी कर दिया गया है। ये बढ़ोतरी जुलाई से लेकर दिसंबर 2022 के लिए मान्य होगा। कर्मचारियों और पेंशनर्स को अड़तीस फीसदी के हिसाब से महंगाई भत्ते और राहत का लाभ मिलेगा। ये बढ़ोतरी सातवें केंद्रीय वेतन आयोग की सिफारिशों के तहत स्वीकृति फॉर्मूले पर आधारित है। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।